दोस्तों एक टाइम था जब एक फ़ोन का अपग्रेडेड वर्जन आने में कम से कम एक साल का टाइम लगता था, यानी जो फ़ोन इस साल लॉन्च होता है उसका अपग्रेडेड वर्जन हमें नेक्स्ट ईयर देखने को मिलता था। लेकिन अभी मार्केट इतनी ज़्यादा कंपटीशन हो गई है मार्केट में कि क्या बताऊं आपको, मतलब एक फ़ोन का सक्सेसर आने में हार्डली यहाँ पे 3 से 4 महीने का टाइम लगता है। अब कुछ दिन पहले दोस्तों Realme का 5 लॉन्च हुआ था, 5 Pro launch हुआ था, जो अपने प्राइस में बहुत ही बेस्ट फ़ोन था। लेकिन अभी हाल ही में Redmi Note 8 के लॉन्च के बाद ये Realme 5 जो है ना काफ़ी हद तक Redmi Note 8 से पीछे रह जाता है बहुत सारे मामलों में दोस्तों। चाहे हम बात करें डिस्प्ले की या फिर फास्ट चार्जिंग की, तो बहुत सारे मामलों में Realme 5 जो है Redmi Note 8 से पीछे रह जाता है। तो इसी के लिए दोस्तों Realme जो एक और फोन निकालने वाला है जो Redmi Note 8 को टक्कर देगा, और ये फोन का नाम दोस्तों बताया जा रहा है Realme 5s होने वाला है। इसको लेके बहुत सारे लीक सामने निकल के आई हैं दोस्तों। एग्जैक्टली इंफॉर्मेशन कंपनी की तरफ से नहीं है, लेकिन जो लीक सामने निकल के आई है उसमें से दोस्तों आपको बहुत सारी चीजें जो है पता चल जाएगी कि Realme 5s में हमें क्या कुछ चीजें देखने को मिलने वाली है। तो चलिए हमारे वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिजाइन और डिस्प्ले की। तो डिजाइन वाइज ये काफी हद तक Realme 5 के तरह ही होने वाला है। पीछे आपको डायमंड का डिजाइन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ कलर्स जो है दोस्तों आपको शायद अलग देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूँ कैमरास की, तो कैमरास भी यहाँ पे क्वाड कैमरा आपको देखने को मिलेगा। पीछे जो है आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करता हूँ डिस्प्ले की, तो यहाँ भी आपको 6.5 इंच की डिस्प्ले देखने को मिल सकती है। इस बार दोस्तों रेजुलेशन में आपको फर्क देखने को मिलेगा। जो Realme 5 है वो HD+ display के साथ आता है, लेकिन Realme 5s में हमें फुल HD+ display का रेजुलेशन देखने को मिल सकता है। अगर मैं बात करता हूं परफॉर्मेंस की या फिर चिपसेट की, तो यहाँ पे सेम हमें स्नैपड्रैगन का 665 का चिपसेट देखने को मिल सकता है, जो हमें Realme 5 और Redmi Note 8 में भी देखने को मिल रहा है। तो परफॉर्मेंस वाइज बिल्कुल सेम ही रहने वाला है ये फोन। यहाँ पे 3 GB RAM, 32 GB storage, 4 GB RAM, 64 GB storage आपको इस फोन में देखने को मिल जाएगी। अगर मैं बात करता हूं दोस्तों इस फोन के कैमरास के ऊपर, तो जो Realme 5 है वहां हमें 12 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, और जो Realme 5s है दोस्तों इसमें ऐसा बताया जा रहा है कि यहाँ पे 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा आपको देखने को मिलने वाला है। बाकी जो दूसरे सेंसर्स होंगे दोस्तों वो 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो लेंस देखने को मिलेगा। और मैं अगर बात करूँ फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट में भी आपको 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल सकता है। दोस्तों जो यहाँ पे मेन कैमरा होगा ना 48 मेगापिक्सल का, वो सैमसंग की तरफ से आपको देखने को मिल सकता है। सोनी का IMX586 वाला सेंसर देखने को नहीं मिलेगा, जो हमें Redmi Note 8 में भी देखने को मिलता है। तो कैमरास दोस्तों यहाँ पे अपग्रेड होने वाले हैं। अगर बात करें बैटरी लाइफ की दोस्तों, तो यहाँ भी 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल सकती है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो है फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट इस बार आपको देखने को मिल जाएगा, यानी वूक चार्जिंग 3.0 का जो सपोर्ट है वो भी हमें इस फोन में देखने को मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों Redmi Note 8 जो है 10,000 की प्राइस में फास्ट चार्जर जो है इन the box दे रहा है 18 वाट का। इसके अलावा अभी अगर हम देखें तो सारे फोन जो है 10,000 के नीचे लगभग USB Type-C port के साथ आते हैं, तो ये फोन भी हमें USB Type-C port के साथ देखने को मिल सकता है। बाकी और चीजों की बात करें तो ये जो फोन है Android 9 Pie पे रन करेगा और ColorOS 6 ही आपको इस फोन में देखने को मिलने वाला है।
इसके अलावा जो बेसिक सेंसर्स हैं दोस्तों सभी आपको इस फोन में देखने को मिल जाएंगे। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो Realme 5 और Realme 5s में आपको तीन मेजर अपग्रेड्स देखने को मिल सकते हैं। एक तो डिस्प्ले के ऊपर, दूसरा कैमरा के ऊपर और तीसरा दोस्तों आपको बैटरी लाइफ या फिर बोल सकते हैं चार्जिंग के ऊपर देखने को मिल सकती है। तो यही कुछ चीज़ों के साथ जो है दोस्तों Realme 5s हमें देखने को मिल सकता है इंडिया में। और अगर इसके लॉन्च डेट और प्राइसिंग को लेकर बात करें तो इसकी प्राइसिंग बताई जा रही है कि 10,000 के आसपास ही होने वाली है, 4 GB RAM 64 GB storage के साथ में, क्योंकि Redmi Note 8 की जो प्राइस है वो भी लगभग सेम ही है 10,000 के आसपास। और अगर लॉन्च डेट को लेकर बात करें तो लॉन्च डेट इसका बताया जा रहा है कि Realme X2 Pro जो कुछ दिन बाद इंडिया में लॉन्च होने वाला है उसी के साथ ये जो फोन है लॉन्च हो सकता है इंडिया में। तो बताओ दोस्तों कि आपको ये फोन कैसा लगा और क्या आप Redmi Note 8 की बजाय इस फोन को लेना चाहोगे अगर ये ऐसे स्पेक के साथ लॉन्च होता है अंडर 10,000 में? बताना मुझे कमेंट में। आज की वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आने वाले अगले वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय कीजिए।